हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है? आवाज़ ठीक होगी है ना? चलिए और बताएं क्या चल रहा। अब तो एग्ज़ाम में भैया टाइम भी कम रह गया है, तो तैयारी शुरू करने का सही समय आ चुका है। तो कैसे तैयारी शुरू करनी है, कब तैयारी शुरू करनी है, सारे क्वेश्चन का जवाब आज इस वीडियो में आपको दूंगा। प्लस हम करके आ रहे हैं, देखो जो हमने शुरू किया था बेटा, कहाँ से शुरू किया था हमने? हमने शुरू किया था 2015 से, है ना। <laughs> यानी 2015 से लेके 2022 इनके previous year paper और इनके सोल्यूशन आपके पास आ चुके हैं। मैं आपको अभी भी एक बात बोल लूंगा, तैयारी करने का ना एक मोड होता है, यानी प्रिपरेशन जब भी आपने करनी है ना, हमेशा क्या करना है, एनालिसिस करना है, फिर previous year paper करने हैं, फिर टेस्ट सीरीज लगानी है, और उसके बीच में सिलेबस तो हमने करना ही है, ठीक है। क्योंकि आप लोग सबसे बड़ी गलती पता करते हो, आप लोग किसी भी चीज़ की पहले एनालिसिस नहीं करते। मतलब जैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एनालिसिस, सिर्फ आप लोगों को यही चीज़ पता है भाई नंबर सिस्टम आ रहा है, है ना भाई। 80 के 80 क्वेश्चन नंबर सिस्टम के थोड़ी ना आ रहे हैं। अगर मैं बेसिकली अर्थमेटिक की बात करूं, एप्टीट्यूड की बात करूं, डीआई को मिला के आपके पास 40 क्वेश्चन के करीब आ रहे हैं, हाफ आपके पास यही आ रहा है आज के टाइम में, मतलब 35 से 40। तो सारा नंबर सिस्टम थोड़ी ना आ रहा है, वहां पे क्विकर मैथ्स भी आपके पास, इन the sense arithmetic का एक ऐसा पार्ट जिसमें स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन होते हैं, वो भी तो आपके पास, वो सारे नंबर सिस्टम के क्वेश्चंस नहीं है। जैसे मैं अगर बात करूं A to B five seven A, ऐसे वाले क्वेश्चन जो ऐड करके एक नंबर दिया होता है, ऐसे वाले क्वेश्चन आपके लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन है, ये यूनिट डिजिट बेस्ड क्वेश्चन कह सकते हो आप इनको। क्लियर? हम पूरी तरह से नहीं कह सकते कि नंबर सिस्टम के अंडर आएंगे, तो ध्यान रखिए नंबर सिस्टम करना है, बट उसके साथ बाकी चीजों को नहीं छोड़ना आपने। क्लियर? और प्लीज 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 ये आपके पास एक प्लेलिस्ट है, इसको जरूर देखिए प्रीवियस ईयर को। क्लियर? चलिए अब अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहे, क्या माध्यम बच्चों, यूट्यूब के माध्यम से आप जुड़े हुए हैं, बट अगर आप अपना एक आईएएस बनने का सपना पूरा करना चाहते हैं तो सीसैट सबसे बड़ा अड़चन आज के टाइम में, रोड़ा कहूंगा मैं तो, एक पहाड़ बड़ी शिला के समान है ये, ठीक है। क्यों क्यों मैंने ऐसा बोला? Because 2000 जब 23 का पेपर हुआ ना सीसैट, जब मैं बात करूं यूपीएससी, पता नहीं कितने बच्चों का सपना टूटा। रीजन क्या था भाई, सीसैट के पेपर का लेवल ही ऐसा था, इतना खतरनाक लेवल था ना, मतलब कई बच्चों को तो ये पता लग, लग गया कि हाँ सीसैट कोई पेपर है, ठीक है। मतलब हर किसी ने सॉल्व कराया, भैया ये पेपर करो, ये पेपर करो, भैया हवा इतना था, कोर्ट में चले गए भैया, केस हो गए, पेशियां है ना, तो मतलब वो एक था, बट अब हो चुका है, ठीक है, अब वो सब हो चुका है। अब क्या टाइम है आपको 2023 से सीख लेके ना CSAT 2024 की तैयारी करने का।
कि हम CSAT 2024 को कैसे डील करेंगे, हमें ये देखना है अच्छे से। हम उस चीज के ऊपर नहीं भागेंगे, जो हो गया उसे छोड़ दो। मैं हमेशा ही देखो, हमेशा कुछ बच्चे कह रहे हैं मुश्किल पेपर था, था मुश्किल यार, बट अचीवेबल था। जिन बच्चों ने क्वालिफाई किया वो भी तो करके गए हैं, क्लियर। तो अगर आप हमारे साथ जुड़ेंगे तो देखिए हमारे, हमारा जो बैच की टाइमिंग है बेटा वो है तीन से साढ़े चार, क्लियर। ये फोर डेज अ वीक बैच है जिसके अंदर टोटल लेक्चर कितने मिल रहे हैं आपको, एक सौ अस्सी प्लस आपको, जिसमें पचास नब्बे जो लेक्चर, देखो ये एक सौ अस्सी को हमने बांटा नाइनटी एंड नाइनटी प्लस में, ठीक है। ये नाइनटी प्लस आपको रिकॉर्डिंग मिल रहे हैं, बट ये वाले जो ये एक्चुअली मैं आपका ये ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है, ये आपका ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है। होपफुली दिख रहा है, यस दिख रहा है। तो अगर मैं बेसिकली बात करूं, ये आपके जो नब्बे लेक्चर्स हैं ये आपको कैसे मिल रहे हैं, इस बैच के अंदर मिल रहे हैं, क्लियर। जिसके अंदर पचास प्लस ही बोलूंगा मैं, थोड़े से ज्यादा बावन तिरपन लेक्चर हो जाएंगे आपके, पचपन भी हो सकते हैं क्वांट के, बिकॉज मैंने कोई बांध कर रखा, मैंने पचास में भी कराना, मैंने पहले सोचा था मिनिमम पचास होंगे, इससे एक दो पांच ऊपर भी जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट बच्चों को अच्छा कंटेंट मिलना चाहिए, सो दैट कि एक बार अगर कोर्स लें उन्हें कोई किताब ना लिखनी पड़े, कुछ नहीं। क्यों, मैं आपको बताता हूँ मैं क्यों कह रहा हूँ आपको कि किताब नहीं पकड़नी पड़ेगी क्वेश्चंस के लेवल के लिए, मैं भी बताता हूँ आपको। पच्चीस बेटा इसमें लॉजिकल कर, पंद्रह इसमें आपके पास इंग्लिश के लेक्चर्स रहने वाले, क्लियर। इसमें प्रीवियस ईयर लेक्चर कितने रहने वाले हैं आपके, ये नाइन्टी प्लस वाले हैं जो पंद्रह आपके पास मेंटर एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने, fifty plus, live mentorship session कितने आपके पास, आपके पास थर्टी प्लस, तो ये आपके पास नाइन्टी प्लस हो गए, ये नाइन्टी प्लस नाइन्टी प्लस का आपके पास है, क्लियर। अब देखो जरा नेक्स्ट, आपके पास इसके छोड़ के क्या आता है, ये तो सिर्फ मैंने बैच का बताया, जो आपके लेक्चर्स चलते हैं, जो हम लाइव लेक्चर्स को लेते हैं उनको हम कैसे मॉड्यूल करते हैं, लेट मी टेल यू। देखो होपफुली ये आपको समझ आ गया होगा सारा। देखो देखिए बच्चों, नेक्स्ट है मेरे पास, सबसे पहले मुझे क्या पता चलता है, वीकली शेड्यूल। मुझे क्या पता चलता है मेरा वीकली शेड्यूल, मतलब इस वीक मेरा कौन कौन से लेक्चर्स आने वाले हैं मुझे पहले ही पता चल जाएगा, क्लियर। सपोज कीजिए मैंने मंडे को मेरा लेक्चर आया, ठीक है, मंडे को मेरा कोई लेक्चर है, तो क्या होगा उस लेक्चर के साथ? उस लेक्चर के साथ आपको तीन चीजें मिलेंगी। नंबर एक, लेक्चर की पीडीएफ, लेक्चर की क्या मिलने वाली है आपको इसके साथ, लेक्चर की पीडीएफ। नंबर दो पे क्या मिलेगा आपको, रिसोर्स चार्ट। नंबर दो पे क्या मिलेगा, रिसोर्सेस। और नंबर तीन पे क्या मिलने वाला आपको, प्रैक्टिस शीट।
इसलिए मैंने बोला क्योंकि मैं एक्स्ट्रा आपको प्रैक्टिस शीट दे रहा हूँ, जैसे क्वेश्चन क्लास में किए एग्जैक्टली मिलते जुलते क्वेश्चन, स्टेटमेंट चेंज, थोड़ा सा चेंज, वो आपको घर के लिए मिलेंगे। इसको कब डिस्कशन होगा? ये लेक्चर, ये एक्चुअली बैच मेरा पाँच बजे तक है बेसिकली, और इस तीस मिनट में हम डाउट प्लस डिस्कशन करेंगे। मतलब जो आपकी प्रैक्टिस शीट का डाउट होगा या कोई पिछले लेक्चर का डाउट होगा वो प्लस हम इसमें क्या करने वाले हैं, इस प्रैक्टिस शीट को हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? तो ये छह बजे तक जाता है, सॉरी पांच बजे तक हमारी क्लास होती है, तो तीन से लेकर पांच तक हमारा ये सेशन चलता है। क्लियर? उसके बाद क्या है, उसके बाद ये रिसोर्सेज क्या होता है? रिसोर्सेज चैप्टर का कोई ऐसा पार्ट हो सकता है, कुछ फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस हो सकते हैं, <coughs> कुछ फॉर्मूले, कुछ ट्रिक्स हो सकते हैं जिससे चैप्टर को समझने में आसान नहीं हो। Clear? What is lecture PDF? Lecture PDF क्या होगी बेटा? लेक्चर की पीडीएफ वो पीडीएफ होगी जो मैंने क्लास में करवानी हो, प्री अपलोडेड हो जाती है जो बच्चे ऑनलाइन देख रहे हैं, बिकॉज मैंने पहले ही बताया ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों है। अगर आप हमारे हेड सेंटर में आके क्लासेस लगा सकते हैं तो वेल एंड गुड है, अदरवाइज आप इसे घर बैठ के भी अवेल कर सकते हैं। ये आपको रिकॉर्डेड क्लासेस में मिलेंगे। सपोज कीजिए आप किसी कारणवश नहीं लगा पाए तो आप बाद में भी इसे देख सकते हैं। क्लियर? उसके बाद होता है बेटा आपका वीकली टेस्ट, आपका होता है <coughs> वीकली टेस्ट। तो वीकली टेस्ट का क्या सीन है? ये होता है आपका संडे को एक बजे, ये एवरी संडे को आपको आपका एक पी एम। क्लियर? ठीक है जी, हर संडे को एक बजे। और इसका आपको मिलता है वीडियो सोल्यूशन। इसका आपको क्या मिलता है? इसका हमें मिलता है वीडियो सोल्यूशन। तो जब मुझे इसका वीडियो सोल्यूशन मिल रहा है तो बस फिर क्या दिक्कत है, ठीक है। एग्जैक्टली उसी तरीके से जिस तरीके से क्लास में क्वेश्चन किए हुए हैं। और ये कब डिस्कशन होता है? जैसे ही मंडे को पहले लेक्चर होगा उसके पहले होगा और वहां पे अपलोड कर दिया जाएगा। So it's all about this master batch. Clear? ये actually zero to hero batch है मेरा। इस बैच का नाम ही मैंने जीरो टू हीरो, बिकॉज अगर किसी बच्चे को मैथ का एम बी नहीं था, वो कहता सर मुझे टू प्लस टू फोर पता, बस इतना पता, ये भी नहीं पता तो मैं बताऊंगा, मेरे पास आओ। क्लियर? बिकॉज अगर मुझसे जुड़ोगे मैं जब भी आपकी मदद कर पाऊंगा। ऐसे घर बैठे वीडियोस देखने से यूट्यूब पे मैं कोई मदद नहीं कर पाऊंगा, बिकॉज इनमें हम एमसीक्यूज करना है, बट उन एमसीक्यूज को अप्लाई कैसे करना है, उनमें क्या कॉन्सेप्ट लगाना है, वो सारा इस बैच में आपको मैंने बता दिया है। क्लियर? तो जब आप जुड़ेंगे तो मुझसे बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। एक बार कॉल का जवाब ना दूं तो व्हाट्सएप पे सिर्फ हाई लिखिए, I definitely call back you. Clear? <coughs> तो चलिए, होपफुली सारी चीजें आपको क्लियर होगी इस बैच से रिलेटेड। तो बहुत ऐसा कॉम्पैक्ट बैच है, आपको कोई बुकिंग नहीं लेनी पड़ेगी। क्लियर? चलिए भाई, और इसके नीचे हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, प्लीज उस व्हाट्सएप ग्रुप को भी आप ज्वाइन कीजिए फॉर फर्दर अपडेट। क्लियर? चलिए भाई, 2022 का पार्ट फोर ये है आपका CSAT 2022 का पार्ट फोर का question number. On one side of 1.01 kilometre long road 101 plants are planted at equal distance from each other. What is the total distance between five consecutive plants? मतलब पांच जो लगातार पौधे लगे हैं उनके बीच का डिस्टेंस कितना, आपने मुझे ये बताना। <coughs> देखो बेटा, मैं हमेशा एक बात मानता हूँ, ऐसा क्वेश्चन जब आप स्पीड टाइम डिस्टेंस करते हैं ना, जब भी आता है कि एक ट्रेन चली हुई है, उसने इतने नंबर ऑफ पोल्स को क्रॉस किया, तो एक पोल्स के बीच का डिस्टेंस इतना दिया, इतने पोल्स हैं, बताओ स्पीड क्या रही होगी, या कुछ आपसे टाइम पूछ लेंगे। क्लियर। अब ये क्या है, <clears throat> ये वो पूछ रहे हैं कि डिस्टेंस कितना है फाइव कॉन्सिक्यूटिव प्लांट्स के बीच में। तो देखिए, देखो सबसे पहले अगर मैं सपोज करता हूँ मेरा प्लांट वन है, अरे वाह जबरदस्त पेड़ बनाया है, है? चलो थोड़ी कलाकारी हो जाए। ये प्लांट टू, तो कलाकारी के नंबर कितने बताइए जाएगा कमेंट सेक्शन में। क्लियर है। देखो सपोज करो मेरे पास तीन प्लांट है, ठीक है, ये मेरा फर्स्ट प्लांट है, सेकंड प्लांट है, इसका मतलब इनके बीच में गैप कितना है, gap number one, gap number two, है ना। इसी तरीके से मेरे पास कितने प्लांट्स हैं बेटा, वन जीरो वन, यानी ये मेरा कौन सा प्लांट हुआ, ये मेरा वन जीरो फर्स्ट प्लांट है। इसका मतलब अगर मैं बात करूं तीन प्लांट में दो का गैप, तो एक सौ एक प्लांट में कितना गैप होगा आपका, होगा हंड्रेड गैप। अगर मुझे ये पता चले एक गैप की वैल्यू कितनी है, I can find out the value of four gap, यानी पांच प्लांट, तीन प्लांट, दो गैप, दो प्लांट, एक गैप, पांच प्लांट, चार गैप, सात प्लांट, छह गैप, जितने नंबर ऑफ प्लांट्स हैं उनके बीच में गैप माइनस वन होता है। ध्यान रखिएगा, मैंने आपको बेसिकली बता भी दिया प्रैक्टिकली। क्लियर। अब 1.01 किलोमीटर का मतलब क्या हुआ, 1010 मीटर, यानी 1010 मीटर। इसका मतलब जब मैं 100 प्लांट, 101 प्लांट लेके जाऊंगा, यानी कितना हो गया मेरे पास, जब मैंने 100 गैप को टैकल करना है तो टोटल डिस्टेंस कितना है, 1010 मीटर। तो एक गैप के लिए कितना होगा मेरे पास, 1010 डिवाइडेड बाय 100, होपफुली आपको दिख रहा होगा, बिल्कुल जी। तो ये कितना हो गया मेरे पास, 10.10 मीटर। क्लियर। अब मेरे पास एक गैप की वैल्यू कितनी आ गई, मेरे पास एक गैप की बेटा वैल्यू कितनी आ गई, 10.10 metre. But according to question five consecutive plants, यानी पांच प्लांट्स, प्लांट नंबर एक, प्लांट नंबर दो, प्लांट नंबर तीन, प्लांट नंबर चार, प्लांट नंबर पांच, यानी एक दो तीन चार, तो चार गैप की वैल्यू कितनी है, चार गुना दस दशमलव दस, तो कितना चालीस दशमलव चालीस, ऑप्शन नंबर दिए है जी हाँ, चालीस दशमलव चार, यानी ऑप्शन नंबर भी मेरा बिल्कुल करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। क्लियर। चलिए बहुत प्यारा क्वेश्चन था, चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। चलिए होपफुली क्लियर हो गया question. How many seconds in total are x week, x days, x hours and x minutes and x seconds. देखो भाई सबसे पहले यहां से शुरू करते हैं, मतलब x second, x minute, तो एक मिनट की मैं बात करूं कितने सेकंड, सिक्सटी सेकंड, तो एक मिनट में भाई सिक्सटी सेकंड, तो ये कितना हो गया, सिक्सटी एक्स हो गया, मतलब एक्स तो लेके चलना ही है मुझे। क्लियर, क्योंकि ऑप्शन में सारा मेरे पास एक्स दिया हुआ। ठीक है बच्चों, चलिए अब देखो जरा नेक्स्ट, एक आवर की बात करूं sixty into sixty x, यानी कितना हो गया छत्तीस सौ एक्स। बिल्कुल सिंपल, मैंने बिल्कुल सिंपल रखा है इस क्वेश्चन को, जितना मैं कम कैलकुलेशन करूंगा उतना मुझे ये क्वेश्चन जल्दी समझ आएगा। क्लियर? तो पहले मैंने सिर्फ और सिर्फ सेकंड लिया, फिर मैंने एक मिनट में देखा, फिर मैंने एक आवर में देखा, अब मैं देखूंगा वन डे में कितना होगा, sixty into sixty into of twenty four x. देखो ये कितना होगा, छत्तीस सौ गुना, अब देखो मैं करूंगा छत्तीस सौ गुना बीस प्लस चार, ठीक है भाई। अब ये कितना होगा, छत्तीस सौ गुना दो कितना होगा, बहत्तर सौ, यानी सेवेंटी टू और तीन जीरो प्लस छत्तीस गुना चार one four four double zero. तो बेटा ये कितना हो गया मेरे पास, यहाँ पे फोर हंड्रेड और ये कितना हो गया eight six four double zero, eight six four double zero और ये क्या हो गया एक्स। क्लियर? अच्छा अब मैं बात करूं, किसकी बात करनी है मुझे, एक वीक, तो एक्स वीक, एक वीक की अगर मैं बात करूं तो वो कितना होगा मेरे पास, seven into of eight six four double zero x. तो ये कितना होगा, देखो अगर मैं टर्न बाय टर्न इसकी मल्टीप्लाई करूं, देखो eighty thousand into seven is how much, fifty six और कितने जीरो, चार जीरो। क्लियर? नेक्स्ट कितना है, सिक्स थाउजेंड इंटू सेवन, सात छह के बयालीस, फोर्टी टू थाउजेंड। नेक्स्ट कितना होता है, four hundred into seven is twenty eight hundred. ओह एक मिनट यहाँ पे, तो ये कितना होगा, zero zero eight four zero six zero eight four six zero four eight double zero x. जल्दी से कैलकुलेशन चेक कीजिए, बताइए इतना ही आ रहा है। अब देखो जरा, अब आपने ऐड करना, अब अब ऑप्शंस को थोड़ा सा हटा दो। देखो मेरे पास यहाँ पे कितने छह डिजिट आ गए, तो जो पांच डिजिट वाले ऑप्शन है भाई उनको तो खत्म कर दो। देखो अगर मैं एंड में देखूं, एंड में वन एक्स है, है ना, देखो यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, तो एंड में मेरा वन आना है और एंड में वन सिर्फ डी पे आपको ऐड भी करने की जरूरत है। Six nine four eight six one x is the right answer. Clear? आपको ऐड करना है। क्लियर? तो ये थोड़ा सा क्लेवर तरीका था इस क्वेश्चन को करने का। Six nine four eight six one is the right answer की जो पांच डिजिट वाले अब भाई हटा दो, क्योंकि मेरा मैक्सिमम क्या आ रहा है, छह डिजिट आ रहा है, माइनस तो करना नहीं, प्लस करना तो डेफिनेटली इससे बड़ा ही आंसर होगा। और एंड में क्या है मेरे पास वन है, तो मुझे ऐड भी नहीं करना, ऐड करके देख लीजिएगा इतना ही आएगा। क्लियर? यानी x plus sixty x plus thirty six hundred eight six four double zero six zero four double eight zero, तो ये कितना आएगा मेरे पास। चलो <coughs> ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
क्यों इंपॉर्टेंट अभी बताता हूँ, आप लोग भ्रमित हो जाते हो कैसे क्वेश्चन की लैंग्वेज को देखते हुए। चलो करो जरा इस क्वेश्चन को try. Consider the question and two statements given below in respect of three cities P Q R in a state. Question how far is P from Q, मतलब मुझे क्या बताना है, मुझे बेसिकली P और Q के बीच का डिस्टेंस बताना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली। ठीक है, क्या करें, statement of city Q is 18 kilometre away from R. देखो वो कह रहा है Q, अगर मैं कहता हूँ Q I R है, ये कितना हुआ 18 किलोमीटर आ गया इनके बीच में। <coughs> ठीक है, नेक्स्ट क्या कह रहा हूँ मेरे को, second P is 43 from R, P और R। देखो अब ध्यान देखो, मैं बोलूं अगर P यहां पे तो इनके बीच का डिस्टेंस कितना है 43 किलोमीटर। क्या मेरा P यहां हो सकता है? यस। तो यहां ये कितना हो गया 43 किलोमीटर। मुझे क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली बताना क्या है, मुझे P और Q के बीच का डिस्टेंस बताना है। P and Q के ये डिस्टेंस मैं बता ही नहीं सकता because direction is not given, direction is not given, किस डायरेक्शन में मुझे पता ही नहीं है। तो आंसर क्या हो गया, नाइदर वन नॉर टू। इसीलिए कह रहा हूं आप भ्रमित हो जाते बिकॉज मैं अजम्पशन नहीं ले पाते आप ढंग से। कई बच्चों ने क्वेश्चन बता दिया हाँ इतना है, कैसे भाई, कईयों ने पाइथागोरस लगाने की कोशिश की, क्या आपको दिया है वो 90 डिग्री के एंगल, वो कहीं भी हो सकता है। सपोज करो यहाँ पे है, मैंने ऐसे बनाया, वो ऐसे भी हो सकता है, ऐसे भी हो सकता है, कहीं भी हो सकता है, तो वहां पाइथागोरस नहीं लगती है। क्लियर? तो ध्यान रखिए आंसर क्या हो गया, not sufficient. Option number D is the right answer. Clear? So please like share subscribe the channel as well as the video, because कुछ खास कुछ अलग मिल रहा है आपको यहाँ पे और कॉन्सेप्चुअल बेस्ड क्वेश्चन मिल रहा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कहीं भी हो तो बताइएगा मुझे ऐसे। क्लियर? <coughs> चलिए, तो होपफुली आपको पता चल गया। चलो भाई, a man, a man started from home at 14:30, यानी वो दो बज के तीस मिनट पे चला। ठीक है जी। And drove to village, arriving there at village clock indicate 15:50, यानी अकॉर्डिंग टू क्लॉक वो कितने बजे पहुंचा, तीन बज के पंद्रह मिनट में, यानी उसे लगे पैंतालीस मिनट। <coughs> बेसिकली मैं घर से मेरी घड़ी देख के चला ढाई बजे, बट जब मैं गांव वाली घड़ी से मैच किया तो मुझे कितना पता चला कि भैया आप तो पौने तो सवा तीन बजे आए, यानी पैंतालीस मिनट लगे। आफ्टर स्टेइंग फॉर पच्चीस minute he drove back by different route. अब यहां से पच्चीस मिनट और इसने लिए, ठीक है। He drove back by different route of length 1.25 times. मैंने माना शुरू में जो ये मेरा होम है और ये मेरा विलेज है, मैंने मान लिया इनके बीच की दूरी y किलोमीटर है और मेरी स्पीड है भाई x किलोमीटर पर आवर।
मुझे बेसिकली इस क्वेश्चन में टाइम को लेके चलना है। तो अगर मैं बात करूं कितना, चार बजे पहुंचा, तो भाई चार बजे वो घर पहुंच गया, ठीक है, चार बजे वो एग्जैक्ट घर पहुंच गया। तो इस क्वेश्चन में मुझे बस ये बताना है मेरी, मैंने कितना टाइम चला, मैंने कितना टाइम चला होगा मुझे ये बताना। आपने बात खत्म, यहीं पे सारी बात खत्म हो जाती है। क्लियर? <coughs> देखो मुझे पूरा टाइम कितना लगा, पहले सोचो, मैं ढाई बजे चला था, चार बजे का मुझे डेढ़ घंटा लगा, बिल्कुल मुझे डेढ़ घंटा लगा, बट पच्चीस मिनट का रेस्ट भी तो हुआ है। घर मैं अपने अकॉर्डिंगली पहुंचा हूं, <coughs> मैंने अपने घर की घड़ी में देख के चला था ढाई बजे, और वापस जब मैं घर की घड़ी में देखता हूं तो चार बजे मैं पहुंच चुका हूं, और पच्चीस मिनट का ठीक ठाक मैंने रेस्ट किया। तो इसका मतलब क्या हुआ, टाइम। वो कह रहा है भाई डेढ़ घंटा यानी three by two minus of पच्चीस बटे साठ। मैंने ट्रैवल कितना किया, कितनी देर ट्रैवल किया मैंने, इतनी देर ट्रैवल किया, ये कितना हो गया पांच पंजे पच्चीस बारह, तो ये कितना आ गया थ्री बाई टू माइनस पांच बटे बारह। तो अगर बारह में एलसीएम लेता हूँ ये कितना आ गया मेरे पास, ये अठारह माइनस पांच यानी तेरह बटे बारह। इतनी देर मैंने ट्रैवल किया, कब, जब कंडीशन वन में मैंने अगर एक्स, देखो distance is equal to speed into time होता है, तो टाइम क्या हो, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। मैंने शुरू में क्या किया, वाई डिस्टेंस था और एक्स मेरी स्पीड थी, यही हुआ। फिर मैंने क्या किया, ये तो मैं कब गया, आ, जब मैं घर से चला, प्लस अब वो क्या कह रहा है भाई एक पॉइंट दो टाइम द फर्स्ट रूट यानी one point two y upon और क्या हुआ फर्स्ट रूट ट्वाइस रीचिंग, इसका मतलब स्पीड कितनी होगी मेरी टू एक्स। ये होपफुली आपको समझ आ गया, इसको थोड़ा मिटा दूं मैं, ठीक है। ये टाइम आ गया और टोटल टाइम कितना लगा मुझे करने में तेरह बटे बारह। ये समझो जो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन मेरी कंडीशन तैयार हुई है बस, कि भाई टोटल टाइम तेरह बटे बारह घंटे लगे मुझे, क्योंकि पच्चीस मिनट मैंने वो रेस्ट कर लिया था। क्लियर? यहां से क्या पता चलेगा, एक्चुअल टाइम पता चलेगा एक्स अपॉन वाई की रेशियो से। चलो वन पॉइंट टू फाइव है, वन पॉइंट टू फाइव। चलो भाई देखो दो एक्स आ गया मेरे पास एलसीएम। क्लियर? इतना का two y plus one point two five y is equal to तेरह बटे बारह। होपफुली नोट कर लिया होगा आपने।
चलिए देखो जरा इसको सॉल्व करें तो ये कितना आ गया, three two five y upon hundred eight one by two x is equal to thirteen by twelve. तो ये कितना हो गया मेरा, पच्चीस चौके सौ, थर्टीन टाइम्स, और ये चार थी बारह, तीन से कटा तीन, तो ये कितना आ गया वाई अपॉन एक्स यानी two by three. Two by three का मतलब कितना हुआ, ये आवर आ गया, यानी कितना फोर्टी मिनट्स आ गए। कैसे निकालेंगे, two by three into twenty into twenty. ये ट्वेंटी क्यों किया, क्योंकि बेस को मैंने सिक्सटी बनाना है, बेस सिक्सटी बनाते ऊपर वाला जो हो गया वो मिनट को इंडिकेशन करते हैं। चालीस मिनट हो गए। इसका मतलब जब मैं पहली बार अपने घर से अपने गांव गया तो मुझे चालीस मिनट लगे होंगे, और घड़ी ने मुझे कितना दिखाया था, मैंने शुरू में था पैंतालीस मिनट, इसका मतलब क्या होगा पांच मिनट फास्टर। तो मेरी गांव वाली घड़ी आप बता सकते हो, अगली बार अगर आप अपने गांव जाएं तो घर से नापिएगा और वहां बताइएगा कितना समय हुआ। क्लियर? चलिए, क्वेश्चन कैसा लगा, सोल्यूशन कैसा लगा, प्लीज काइंडली कमेंट बॉक्स में ना लिखना भूलिए प्लीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बहुत। रेशियो प्रोपोर्शन का बेसिकली कुछ ज्यादा इसमें है नहीं है। बताइए how will you do this question, कैसे करेंगे इस प्रश्न को आप। देखो, a person X wants to distribute some pens among six children A B C D E and F. Suppose A gets twice the number of pen received by B, three times that of C, four times that of D, five times that of E and six times that of F. देखो पहली बात क्या दिया, ट्वाइस, फिर थ्राइस, फिर फाइव टाइम, फोर टाइम्स, फिर फाइव टाइम्स, फिर सिक्स टाइम्स। इसका ले लो एलसीएम, मैंने माना भाई साठ। Clear? So A B C D E F. Suppose करो भाई ए को क्या मिले, साठ मिले, इसका मतलब मेरा साठ हो सकता है, एक सौ बीस हो सकता है, एक सौ अस्सी हो सकता है, इसमें चलेगा। या तो ए के पास साठ हो सकता है, एक सौ बीस, एक सौ अस्सी, क्योंकि क्वेश्चन में क्या दिया, what is the minimum number of pen X should buy so that number of pens each one get is an even number. क्योंकि अभी आप देखोगे ऑड आएगा, इवन में देखेंगे कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो बी को बी से कितने मिले, टू टाइम्स, यहां से कितने मिले, थ्री टाइम्स यानी बीस, फोर टाइम्स यानी पंद्रह, फाइव टाइम्स यानी बारह और सिक्स टाइम्स यानी दस। ठीक है, इसका मतलब सिंपल सिंपल ये एक स्ट्रक्चर बनकर तैयार हो गया मेरे पास। बट क्वेश्चन ने क्या बोला कि मेरे पास कोई भी ऑड नहीं होना चाहिए। ऑड नहीं, देखो यहाँ पे ऑड आ गया, इसका मतलब क्या करो, इसे दो से गुना करो, इसे बस सारे को दो से गुना करो, ये कितना हो गया एक सौ बीस, ये कितना हो गया साठ, ये कितना हो गया चालीस, ये कितना हो गया तीस, ये कितना हो गया चौबीस और ये कितना हो गया बीस। तो क्या आप सबके पास इवन नंबर ऑफ पेन्स है? Yes, we have even number of pens, और तो होने नहीं चाहिए। तो 120, 180, 220, 250 और 44। तो answer is option number C 294। तो इस पेपर का सोल्यूशन पार्ट फोर कैसा लगा आपको, प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा, because वो एक एक्स्ट्रा एनर्जी होती है एक टीचर के लिए। जब आप लिखेंगे सर बहुत अच्छा आ रहा है, या बताएं लूप होल्स क्या आपको लग रहा है, कैसे आपको लग रहा है लेक्चर, प्लीज बताइए। आप सुधारने अगर कुछ गलत होगा तो डेफिनेटली हम सुधारने की कोशिश करेंगे, अगर ऑलरेडी अच्छा है तो आपका कमेंट सेक्शन मुझे भरा दिखना चाहिए। क्लियर? तो प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए बच्चों। और बैच की डिटेल जो मैंने बताई है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, ऑनलाइन ऑफलाइन कैसे भी आप उसको अवेल कर सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट है बेटा मेरे पास माइक्रो कोर्सेज। जो बच्चे अभी जुड़ रहे हैं उन्हें मैं बता दूं, माइक्रो कोर्सेज बहुत आउटस्टैंडिंग आपके पास प्लेटफॉर्म है, जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, जिसके थ्रू आप आने वाले समय में अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर सकते हैं पहले। जैसे अगर आपने नंबर सिस्टम करना है तो काफी मात्रा में आ रहा है, पंद्रह से बीस क्वेश्चन आपके पास आ रहे हैं, ठीक है। ओह माफ कीजिएगा, ज्यादा ही क्वेश्चन आ रहे हैं, हाँ इतने पंद्रह से बीस तो तकरीबन तकरीबन बना ही रहे हैं, हाफ जितना क्वांट आ रहा है पैंतीस चालीस उसका हाफ आपके पास ही आ रहा है। तो आप पहले वो क्लियर कर सकते हैं। अगर कल को आपने पूरा कोर्स भी खरीदना हो तो जो आपने नंबर सिस्टम खरीदा वो अपने आप ही डिटेक्ट हो जाएगा, उसके पैसे आपको नहीं देने पड़ेंगे। क्लियर? तो बहुत अच्छा है, मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप इसे अवेल कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका मिलेगा। क्लियर? चलिए दूसरे एग्जाम करेंगे स्टूडेंट्स, हमें जाएंगे। चलिए देखिए, सबसे पहले क्या सारा सब्सक्रिप्शन यहाँ गिवन है, यहाँ पे सारे वीडियो कोर्सेज है, यहाँ पे सारे टेस्ट कोर्सेज और here our micro courses. Clear? चलिए यहाँ पे दस डेज का मोबाइल नंबर डाले, कॉल मी या व्हाट्सएप जैसे आप चाहेंगे उसी हिसाब से टीम आपके साथ जुड़ेगी, प्रिपेयर है। क्लियर? सबसे पहले मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करें, देखिए पूरा कोर्स मेरे पास दिया गया है। अगर मुझे सिर्फ नंबर सिस्टम करना है, क्लियर, व्यू नाउ. चलिए चलिए जैसे मैं बात करूं बेटा, जैसे यहाँ पे आप मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करें, पूरा कोर्स थ्री ट्रिपल फाइव का पैंतीस सौ पचपन रुपए का। बट अगर सिर्फ मुझे करना है नंबर सिस्टम है तो तीन सौ चौबीस रुपए का है, दस लेक्चर्स है, नौ वेब नोट्स है और four twenty one multiple choice question है। ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही नहीं, ये आपके पास एक तरह से बैकअप है, यानी ये टेस्ट सीरीज भी है। आप इसके बीस से पच्चीस क्वेश्चन को बना के एक साथ लेके सिलेक्ट करके टेस्ट भी दे सकते हैं, जो बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा आपका एग्जामिनेशन हॉल में होता है। क्लियर? देखिए यहाँ पे छह मिनट का ट्रायल भी दिया गया, ऐड टू कार्ट करेंगे, छह मिनट का ट्रायल देखने के बाद तो आपको अवेल हो जाएगा। क्लियर?
जैसे सिंप्लीफिकेशन की बात करें, छह मिनट का ट्रायल है आपके पास, ठीक है बेटा, एक सौ सत्रह एमसीक्यूज हैं, चार आपके पास लेक्चर्स हैं और एक वेब नोट्स है। वेब नोट्स में मैं जैसे बताऊं, जिसमें रिसोर्सेज की बात था चैप्टर में, यहाँ पे कुछ आपके पास ट्रिक्स हो सकते हैं, शॉर्टकट्स हो सकते हैं, कुछ फॉर्मूला हो सकते हैं जिससे चैप्टर को समझने में आसानी हो। क्लियर। नेक्स्ट है बेटा परसेंटेज, ये भी छह मिनट का ट्रायल, सब के साथ छह मिनट का ट्रायल दिया गया। जैसे मैं बात करूँ नेक्स्ट, जैसे डेटा टेबल, जैसे पूरी डीआई ना करके आप डेटा टेबल करना चाहें तो डेटा टेबल सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी सिक्स रुपीज के एक web note sir, one seventy nine MCQs हैं इसके साथ। क्लियर। <coughs> चलिए, जैसे मैं लॉजिकल रीजनिंग एंड एनालिटिक एबिलिटी की बात करूं, छब्बीस सौ चालीस रुपए का पूरा रीजनिंग है। बट अगर आप सिर्फ पजल टेस्ट, रैंकिंग या ऑर्डर या कोई भी एक चैप्टर करना चाहें तो डिपेंडिंग अपॉन द चैप्टर, जैसे मैं स्टेटमेंट कंक्लूजन की बात करूं या रैंकिंग एंड ऑर्डर, इसका एक से दो क्वेश्चन मिनिमम आता है। वन थर्टी रुपीज का ऑलमोस्ट बारह से तेरह परसेंट दिया हुआ है। छह मिनट का ट्रायल है इसमें, दो सौ चार एमसीक्यूज और एक वेब नोट्स इसमें दिया गया छह धमाकेदार लेक्चर्स के साथ। क्लियर। जैसे पजल की बात करें टू फोर्टी फाइव का ऑलमोस्ट सेवनटीन लेक्चर्स हैं, एक से डेढ़ घंटे कम से कम एक लेक्चर मिलेगा और एमसीक्यूज टू सेवेंटी के राउंड है आपके पास। ठीक है जी, हर चैप्टर के साथ। बिना, मैं खुद ये कह रहा हूँ, बिना ट्रायल लिए कुछ भी मत खरीदिए, एक रुपया भी मत देना अगर ट्रायल पसंद आए। अभी बता रहा हूँ, बट ट्रायल तो जरूर लीजिए, छह मिनट के कोई पैसे थोड़े ना मेरे प्यारे बच्चों। क्लियर। नेक्स्ट है मेरे पास, देखिए जैसे मैं बात करूं चार सौ बारह रुपये आपके पास रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन थ्री फोर्टी नाइन का है। और मैं एक बात कहूंगा, अगर आप अगर आप ये ले रहे हो ना तो इंग्लिश का कंप्लीट लीजिए, बिकॉज कई बार क्या होता है आपके पास एंटोनिम सिनोनिम करने पड़ जाते हैं आपको, जो इंपॉर्टेंट है। क्लियर। कई बार नहीं समझ आता तो यहाँ पे बहुत अच्छे आपको क्वेश्चंस दिए गए हैं डेढ़ सौ के अराउंड। क्लियर। और दो वेब नोट्स हैं जिसमें कुछ में भी रूट वर्ड्स या कुछ हो सकते हैं आपके पास। Clear, depending upon the chapter. देखिए ये वाला कोर्स है जो जिसका आपको लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नेक्स्ट देखो, मेरी बात पे भाई भरोसा मत करो, मैं खुद कह रहा मत करो, बट मेरे जो आईएएस ऑफिसर्स हैं, जो अधिकारी लग चुके हैं, उनकी बात पर तो भरोसा होगा। जैसे मैं बात करूं अभी दो हज़ार तेईस वर्ष में इक्यावन रैंक के साथ स्पर्श यादव, ठीक है, मिस्टर अर्नब मिश्रा 56 रैंक के साथ, और जतीन जैन 91, जैसे बाकी सारे देखो कितने सारे सिलेक्शन हैं, अभिषेक, सौविक, ठीक है जी, सिमरनप्रीत, ये सब आपके पास सिलेक्शंस है मेरी करंट की 2023 की। बिना सी सेट के पेपर के कोई आगे नहीं गया, और ये सारे के सारे सी सेट में उतने ही सीरियस थे जितने जीएस में, बिकॉज इन्हें पता था अगर सी सेट में कुछ ऊपर नीचे हुआ, जीएस जितनी मर्जी पढ़ लो कोई फायदा नहीं है। तो मैं उम्मीद करूंगा आप भी इन प्यारे बच्चों की तरह सीरियस होंगे। और मैं भी कह रहा था ना, मेरी बातों भरोसा मत करो, बट इनके शब्दों पे तो भरोसा करोगे जो यहाँ से आईएएस बन के गए हैं। पच्चीस साल, बाईस सौ प्लस सिलेक्शन, इतना बड़ा प्लेटफॉर्म, तो आई डोंट थिंक सो इससे अच्छा और कुछ हो सकता है। और micro courses are the best way to startup. Clear. आपके पास micro courses, full courses and आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज अवेल कीजिए। प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और छह मिनट का ट्रायल लीजिए। और ये इन बच्चों के वर्ड्स हैं जो उन्होंने खुद लिखे हुए हैं, प्लीज देखिए, बहुत कुछ पता चलेगा आपको कि हिसाब से तैयारी की कैसे किया। Clear, thank you, bye bye, take care.